मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा है कि mithun rashi वालों के लिए केतु देव का यह गोचर जो है बहुत ही शानदार रहने वाला है। अरबपति बनने का योग इस समय बना हुआ है। अभी तक केतु महाराज ये मृतक अवस्था में थे, अब ये वृद्ध अवस्था में आ गए हैं। यहाँ से आपको केतु देव का शुभ या अशुभ प्रभाव मिलना शुरू होगा। mithun rashi में जो केतु देव संचार कर रहे हैं वह संचार कर रहे हैं पंचम भाव में शुक्र देव की राशि में। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि राहु या केतु जिस राशि में भी गोचर करते हैं उस राशि के स्वामी का प्रभाव कई गुना ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इस समय लगभग 12 जुलाई के आसपास तक केतु का यह जो गोचर है यह आपके पंचम भाव में रहेगा। तो ये जो 10 महीने का समय है यह बहुत शानदार mithun rashi के व्यक्तियों के लिए रहने वाला है। इस समय जो व्यक्ति शेयर मार्केट से जुड़े हैं उनको भारी मात्रा में लाभ होगा, ऊंचाइयां मिलेंगी। साथ ही साथ धन के लिए यह केतु का गोचर बहुत ही जबरदस्त है, आपकी तिजोरी भरेंगी। ऐसे योग बने हुए हैं, अरबपति आप बन सकते हैं। इस प्रकार का केतु का गोचर रहेगा। अगर आप नौकरी में हैं, नौकरी में भारी मात्रा में सफलता मिलेगी। प्रेजेंट टाइम पे केतु तुला राशि में है और तुला राशि के स्वामी उच्च के हैं। इसके बाद ये लाभ भाव में चले जाएंगे शुक्र महाराज। तो ऐसे में अपार धन सुख समृद्धि मिलना तय है। यदि आपकी लग्न मिथुन है या mithun rashi है तो दोनों के लिए यह केतु का गोचर बहुत जबरदस्त रहने वाला है। देश से लाभ, विदेश से लाभ, व्यापार से लाभ और नौकरी से लाभ, इस तरीके के योग बने हैं। साथ ही साथ भरपूर मात्रा में मान सम्मान मिलना, ऊंचाइयां मिलना, हाइट्स मिलना, यह योग केतु देव बना करके बैठे हुए हैं। बीच में कुछ समय के लिए केतु अपना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, 18 जून से लगा करके 12 जुलाई तक। यह जो समय रहेगा यह थोड़ा आपके लिए स्ट्रगलिंग पीरियड रहेगा, क्योंकि इस समय आमदनी उतनी नहीं हो पाएगी, क्योंकि पंचमेश शुक्र ये चले जाएंगे आपके खर्च स्थान में। हालांकि शुक्र बारहवें भाव में अच्छा रिजल्ट देते हैं, लेकिन आमदनी जितनी आएगी उसके अनुसार खर्चा भी आपका खूब होता रहेगा। बाकी का जो समय है इस समय से लगा करके 12 जुलाई 2023 तक केतु का यह गोचर बहुत ही जबरदस्त रहने वाला है धन के लिए। कुछ नकारात्मक प्रभाव भी आपको केतु देंगे, वह यह देंगे कि जो महिलाएं गर्भवती हैं उनको इस समय विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि गर्भ की हानि हो जाना, इस तरीके के योग बने हैं। और जो लोग हार्ट पेशेंट हैं वो खाने पीने में सावधानी बरतें, क्योंकि यह मार काट ऑपरेशन का ग्रह है केतु। ऊट पटांग ना खाएं, सात्विक आहार ग्रहण करें। यदि किसी भी प्रकार की कोई भी आपको समस्या होती है तो चिकित्सक की परामर्श लें। दूसरी चीज, जो भी आप डिसीजन लें, यदि आपकी मिथुन लग्न है या mithun rashi है तो कोशिश करें परिवार से एक बार राय मशविरा करके ही डिसीजन लें, क्योंकि केतु बुद्धि को काटता है।
और जब बुद्धि कटती है तो व्यक्ति सही डिसीजन नहीं ले पाता है। हालांकि केतु का एक दुष्प्रभाव यह आपको अवश्य मिलेगा कि यदि आप विद्यार्थी हो तो मान के चलो बुद्धि में आपके भटकाव रहेगा, प्रेम में आपको कहीं ना कहीं धोखा मिलेगा, आपका मन बार बार प्रेम की तरफ भगेगा। तो कोशिश करें अनाप शनाप संबंधों से बचें, अन्यथा केतु का आप पूरा शुभ फल नहीं ले पाओगे। अब अगर बात करें उपाय की, तो यदि आपकी केतु की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो आप जो है शुक्रदेव के मंत्रों का जप करें, यह आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहेगा। और अगर इनकी महादशा या अंतर्दशा नहीं चल रही है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। केतु का शुभ फल जितना समय मैंने बताया है इतने समय तक अवश्य आपको मिलता रहेगा। उम्मीद है यह छोटा सा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल अगले विषय की चर्चा के साथ उपस्थित हो जाएंगे। नमस्कार।